सब्सक्राइब करें और देखें एक दिल देहला देने वाली होरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भुलें इस कहाने के लेखाख है संजय कामले सुबह होने को थी पर सुरज अभी निकला नहीं था ट्रक की ड्राइविंग सीट पर बेहोशी की हालत में पड़े सखाराम को थोड़ा होश आया मतलब किसी ने मूँपर पानी मार कर जैसे उसे उठाया था उसका ट्रक सड़क छोड़क छोड़कर एक विरान से गास के मैदान पर खड़ा था वो ट्रक से नीचे उतर कर हैलान परिशान होकर चारो और देखने लगा तभी पीछे कुछ दूरी पर उसे लोगों की भीड दिखी जिसमें से कुछ लोग जमीन पर कुछ नियारते हुए आपस में बाते कर रहे थे थोड़ा हैरान होकर वो भीड से लोगों को हटाते हुए अंदर जाने लगा लोगों की चहरे पर दैशात का महौल था सब एक दूसरे की तरफ देखकर हैरानी से बात कर रहे थे उसने देखा तो जमीन पर उसी के ट्रक के टायर के निशान थे पर एक जगा खोब सारा कीचड फैला हुआ था तभी भीड से किसे ने कहा ये देखो यही ट्रक चला रहा था सखाराम ने उसकी बात उपर द्यान नहीं दिया और तभी कीचड के अंदर उसे एक इंसानी हाथ दिखा जो खोण और कीचड से लदा हुआ था उसने ज़रा द्यान से देखा और एक सदमे से जैसे उसके पैरों के नीची से जमीन किसक गई जमिन पर किचर में किसी की लाश थी किचर की बज़े से पहचान में ना आने वाली उस लाश को देखकर सखाराम जैसे चक्कर खाकर गिर गए और उनके कानों में उनके ट्रक के क्लीनर सुनिल की आवाज गुझने लगी जो कल रात वो डर की मारी बोल रहा था अन्ना ट्रक के सामने कोई आया था क्या बोलो ना आपने किसी को ट्रक से कुछला है क्या अन्ना मुझे बहुत डर लग रहा है कल रात के सुनिल की वो आवाज अब सखाराम की कानों में गौंचती वो आवाज कम होने लगी आखे खोली तो वो लोगों सी गीरे थे सखाराम के कानों पर पढ़ने वाली लोगों की वो बाते और आवाजे देरे देरे कम होने लगी उसे आवाज आ रही थी तो सिर्फ अम्बुलेंस के सायरन की वो आवाज सुनकर मानों जैसे उसका दिमाग सुनना पड़ने लगा वो जमीन पर पड़ा था और उसके चारो तरफ खड़ी लोग उसकी तरफ देखकर हैरानी से आपस में कुछ बोल रहे थे पर उनकी आवाज नहीं आ रही थी सखाराम अपनी चौड़ी आँखों से लोगों की हिलने वाले होटों को देख रहा था देरे देरे सब कुछ जैसे दोंदलासा नजर आने लगा तभी कुछ लोगों ने उसे उठा कर एंबुलेंस के स्टीचर पर लिटा कर अंदर डाल दिया कानों में अबुलेंस के सारन की लगातार गोमती आवाजों के साथ बीती रात गटी बयानक गटनाओं का सारा सिलसिला उसके नजरों के सामने आने लगा डर की बज़े से रंग उड़ा हुआ चहरा कावते हुए लवज डरे सेमे नजर सब कुछ बीती रात रात के दो बच चुके थे रात की काले गाने अंदेरे में किसी काले साप की तरह दिखने वाली सुनसान सड़क से माल से खचा-खच बहराटरा गुजर रहा था रास्ते की दोनों तरफ खड़े बर्गत की पीड की लंबी जुकती हुई शाखाय जमिन तक पहुँच रही थी शाखायों की बीच में उल्टा लटकने वाली चमगादलों का जूंड देखकर कुछ अजीब सा लग रहा था और ये चमगादलों में से एक आएक चमगादल ट्रक के काज के सामने से जटकी से गुजर जाते हैं पर लोरी के ड्राइवर सखाराम को इन सब की जैसी आदत सी हो गई थी इन खौपनाक अंधेरे में एक गाने की आवाज कानों में गुज रही थी ट्रक के अंदर लगाए रेडियो एफिम पर एक फ्यारा सा गाना लगा था रात के गैरे सननाटे के बीच कानों पर परती हो सुरुली आवाज की वज़े से ड्राइवर को नेंद नहीं आ रही थी जिसके वज़े से वो अच्छी तरह से ड्राइविंग कर पा रहे थे गाड़ी तेज भागने के लिए उन्होंने गाड़ी को गेर में डाला और गाड़ी ने फिर से तेज रफतार पकड़ ली ड्राइवर साइट की खोली छोटी से खिड़की से भी तराती ठंडी हावाओ के जोके जैसे मन को ताजगी दे रहे थे उसे ठंडी हावाओ के जोकों के बज़े से ट्रक के क्लिनर को गहरी नीन लगी थी बाई तरफ के लखड़ी के बेट पर वो एक मिनान से सोया हुआ था सड़क पूरी तरह से सुनसान होने के कारण अब ट्रक ने 70-75 का स्पीड पार कर लिया था क्योंकि कल दशेहरा था सुभा गाड़ी में लदा समान खाली करने के बाद गाड़ी सिधे ही रमेश के सर्विस इंटर पर ले जाकर गाड़ी को अच्छी तरह से सर्विसिंग करके सिधे घर की और ले जाकर नहा दोहा कर नए कपड़े पहन के गाड़ी की पूझा करके सिर पर कॉलापूरी फेटा बांद कर गाड़ी को नारियल चड़ा के मोह में बनार सी पान चबाते गाओं में गुम कर लोगों से मिलने की उसकी योज ना थी कुछ दिन पहले उसकी बेटी की शादी हुई थी कल बेटी और दमाद दोनों दशेहरे का तेवार मनाने आने आने वाले थे सखाराम महराश्र के कुलापूर का पहलवान बंदा मतलब उन्हें बच्पन से ही पहलवाने का शौक था छे फिट की हाइट काली गुमाओदार मूच्छे और बड़ी हुई दाड़ी जिसकी बज़े से उनमें कालागी चाप थी बदन पर हमेशा सफेद कपड़े पर ड्राइविंग करते वक्त शाट हमेशा किसी कोने में रखी दिखाई दी थी मूह में हमेशा बनासी पान की लाली अभी भी उनकी मूह में बनारस का पानी था अपने ट्रक की खुली खिलकी से पान की बिचकारी बाहर मारते हुए और उन्होंने ट्रक के केविन के अंदर अराम से सोये हुए सुनिल की तरफ देखते हुए कहा ए सुनिल जब देखो दिन रात सोता रहता है उड़ जा अरे मुझे बहुत बोर लग रहा है कहां सोया हूँ सिर्फ आँखें बंद करके लेटा हुआ हूँ आपकी सुरीली आवाज और साथ ही रेडियो में चलते गानों की बज़े से कभी नीद आई है क्या क्यों बे मेरी आवाज की तारीफ कर रहा है या ताने दे रहा है ताना और आपको मेरी इतनी ओकाद मतलब सच्चा ही बता रहा था कि आपकी आवाज जैसी पूरी रेडियो पर किसी के नहीं अपनी तारीफ सुनकर सकाराम के जहरे पर एक अजीब सी चमकाई पर सुनिल का सर उनकी बद्दी आवाज से फटा जा रहा था आवाज बंद करने के लिए सुनिल ने दुबारा से एक पान बनाया और सकाराम को दे दिया खोश होते वे सकाराम बोले यार तो मेरा इतना ख्याल रखता है ना जितना मेरी घरवाली भी मेरा ख्याल ने रखती और सकाराम ने वपान अपने मूमेंट डाल दिया अब सिर्फ गानों की हलकी सी आवाज सुनिल की कानों में गोंज रही थी ट्रक की एक तरफ की काज के पास बैठे सुनिल के नजरे काले अंधेरे को चिर्ती हेडलाइट की रौशनी में गड़ी थी सड़क की दोनों तरफ दिखने वाली गहनी जारिया अब कुछ कम होती हुई दिखाय देने लगी कुछी देर में उनका ट्रक एक विरान सी जगा से गुजरने लगा सड़क कच्ची होने के कारण ट्रक के पहियों से उठने वाला दोल का बादल हवा में एक लखिर सा बना रहा था सड़क काफी कच्ची होने के कारण ट्रक का स्पिट भी काफी कम था सड़क के दोनों तरफ दोर दोर तक हरी गहास का मैदान नजर आ रहा था मैदान खत्म होने का नामी नहीं ले रहा था कहीं भी इंसानों की बस्ती नजर नहीं आ रही थी और ना ही कोई और रोशनी दिखाई दे रही थी दोनों बातों में खो गए थे हसते खिलखिलाते, मजाग, मस्ती करते हुए दोनों का सफर अच्छे से कट रहा था आने वाली इन होनी से दोनों पूरी तरह से अंजान थे सखाराम के नजरे लोरी के काँच से बाहर ही थी और सुनिल अपने रेडियो के फ्रिक्रेंसी सेट करने में लगा था कि तहीं एक दोन से गाड़ी का स्टेरिंग पूरी ताकत से मोड़ते हुए सखाराम में गाड़ के रेत लगाए एक लोरी के पहिए कुछ फिट तक कच्छी सड़कती मिट्टी और बोर बोरे रेत के उपर से खरर खरर इस तरह की आवाज करते हुए गसिट कर आखिर तक गए जटका इतना असरदार था सुनिल ने रेडियो के साथ गाड़ी की सामने वाली काच से टकराया पर काच तूटा नहीं एक जोर की आवाज के साथ ट्रक एक जगा रोप गया ट्रक का इंजन अभी भी शुरू था गर गर आवाज करते हुए ट्रक का इंजन लगातार वाइबरेट कर रहा था सुनिल ने खुद को संभालते हुए सकाराम की तरफ देखा डर के मारे उनका चैरा सफेद पर चुका था देशत भरी आखों से सकाराम की तरफ देखते हुए सुनिल ने पूछा अन्ना, अन्ना, क्या हुआ नीन दा रही है क्या या आपने किसी को ठोक दिया डर के कारण सकाराम की दिल की धरकन तेज हो बई थी कुछी सकंड में उनका गला पूरी तरह से सुख गया था अपने खुली आखों से वो सामने वाली काच से तोर तक नजर आने वाली सड़क को देख रहे थे अन्ना, अब बोलते क्यों नहीं क्या हुआ नीन दा रही है क्या आपको अगर नीन दा रही है तो कुछ दिर आराम कर लिजे दोबारा सुनिल ने उनकी दरब देखते हुए कहा सुनिल की आवाज सुनकर सखाराम एकदम से होश में आब है कापती होई आवाज में सखाराम ने कहा नेन नहीं आ रही लेकिन शायद हमने किसी को ठोक दिया ठोक दिया, तो ट्रक क्यों रोका जल्दी शुरू करो और भागो यहाँ से अगर पकड़े गए तो मुसीबत होगे नहीं, अगर वो इनसान जिन्दा होगा तो कहते हुए ट्रक के सामने वाली हेडलाइट वैसे ही शुरू रखकर सखाराम नेचे उतरे सुनिल भी दूसरी तरफ से नेचे उतर गया दोनों ही एक के बाद एक ट्रक के पहिए देखने शुरू कर दिये कच्ची सड़क होने के कारण दोल मिट्टी का एक गुबार उनके ट्रक के आसपास तयार हो गया जिसके कारण कुछ भी साब साब नजर नहीं आ रहा था मोबाइल का टॉर्च आउन करती हुए दोनों ट्रक की पहिएों को देखने लगे पर कुछ भी नहीं था ना किसी का खून ना वैसा कोई निशान नजर आ रहा था ट्रक के पहिए पूरी तरह से सुखे थे इसका मतलब कोई हाथसा नहीं हुआ था अन्ना शायद आपको नीन दा रही है जरूर कुछ वहम हुआ है आपको कुछ दिर आराम कर लिजिए सुनिर की बाते सुनकर सकाराम चुपचाप खड़ा रहा उसने साफ साफ किसी को ट्रक के सामने से दोड़ते हुए जाते दिखा था एक सफेद आकरिती इंसान जैसे दिखने वाली पलक जपकते ही ट्रक के सामने से दोड़ते है सकाराम के दिमाग में एक ही बात लगातार गोम रही थी आखिर वो क्या था ये कहाने आपको अच्छे लगी हो तो हमें सब्सक्राइब करें हमारा इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज जरूर फॉलो करें अगर आपके पास ऐसी ही कोई कहानी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में भेजे हम कोशिश करेंगे कि अगली अनिमेटेड स्टोरी आपके होगी